हेलो एवरीवन, सो ये आपके पास Oliveboard का क्वेश्चन है। ये RRB PO mains का 2021 का जो उनकी पेड टेस्ट सीरीज़ है ना, उसका मॉक टेस्ट नंबर सेकंड का क्वेश्चन है, राइट। सो क्वेश्चन नंबर आपको बता दूँ 165 है, उसके बाद तीन चार क्वेश्चन इस पर बेस्ड है। सो ऑब्वियसली अगर ये पेड टेस्ट सीरीज़ का है तो मैं सारा डेटा तो डिस्कस नहीं करूँगा यहाँ पर। आ, अगर आपको क्वेश्चन पसंद आए तो आप वहाँ जाकर ख़रीद सकते हैं। बट मुझसे एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि इसको करना किस तरीके से। सो, मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा इसका मेथड क्या है इसको सॉल्व करने का, जो भी इसके बारे में इंफॉर्मेशन है उसको हम कैसे फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, उसने बोला कि out of the total population in the city, एक सिटी में टोटल जो भी पॉपुलेशन है उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो कि they are willing to work as known as workforce population, ठीक है। टोटल पॉपुलेशन है आपके पास, उसमें से कुछ लोग ऐसे हैं जो कि they are willing to work known as workforce population, मतलब कुछ लोग हैं जो कि काम करना चाहते हैं, राइट, और उनको क्या बोला गया है, वर्कफोर्स पॉपुलेशन, ठीक है। While out of total willing population certain number of people are employed known as employed population, और इनमें से कुछ लोग आपके पास क्या हैं, वो ऑलरेडी एम्प्लॉयड हैं, जिनको क्या बोला गया है, एम्प्लॉयड पॉपुलेशन, ठीक है। तो ये दो तरीके की पॉपुलेशन है, वर्कफोर्स पॉपुलेशन और एम्प्लॉयड पॉपुलेशन, ये बेसिक ऊपर बताया गया है। और उसने क्या बोला है कि यहाँ पर आपके पास दो फॉर्मूले उसने दिए हैं, ठीक है, यही इंपॉर्टेंट है जो कि हमें यूज़ होंगे वैल्यूज़ फाइंड आउट करने के लिए, कि वर्कफोर्स रेट आपके पास क्या है और एम्प्लॉयमेंट रेट आपके पास क्या है। तो अगर आपको वर्कफोर्स रेट फाइंड आउट करना है तो वो क्या है आपके पास, जो भी टोटल पॉपुलेशन है जो वर्क करने के लिए विलिंग थी, मतलब क्या, ये divided by total population into hundred, इसके इक्वल है, ठीक है। सिमिलरली आपके पास जो एम्प्लॉयमेंट रेट है वो इक्वल टू किसके है, जो भी आपके पास एम्प्लॉयड पॉपुलेशन थी, ठीक है, divided by total population into hundred के। ये दो फॉर्मूले हैं, इन्हीं का हमें यूज़ करना है आगे आगे, ठीक है। कैसे करना है वो मैं भी आपको एक्सप्लेन करूँगा। उसके बाद आपका नीचे इस तरीके का ग्राफ दिया हुआ है, ये ग्राफ मैंने ऐसे ही रैंडमली ले लिया है, ये ग्राफ उस टेस्ट सीरीज़ में नहीं मिलेगा, ठीक है। बस मैं आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूंगा कि वैल्यू कैसे निकालनी है। तो उसने इस ग्राफ में क्या शो करा है, इस ग्राफ में शो करा है कि जो सम है वर्कफोर्स पॉपुलेशन और एम्प्लॉयड पॉपुलेशन, मतलब क्या, ये जो आपके पास पॉपुलेशन है और ये जो आपके पास पॉपुलेशन है, इन दोनों का सम उसने यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, अब यहाँ पर ये जो सम है वो आपको निकालना कैसे है, ये जो आपके पास दो हाइट्स दी हुई है इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेकर निकालना है। ठीक है, अब वो ग्राफ से इनके बीच का डिफरेंस कितना है वो तो आप निकाल ही लोगे, राइट। जैसे कि मैं अज्यूम कर लेता हूँ इसका बीच का डिफरेंस है मान लेते हैं 80। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि वर्कफोर्स पॉपुलेशन और जो एम्प्लॉयड पॉपुलेशन है किसमें 1995 में, वो इक्वल टू किसकी हो जाएगी, 80 की हो जाएगी। ठीक है, समझ में आया। अब इसके आगे ये एक लास्ट में उसने एक टेबल और दी हुई है, तो टेबल में आपके पास वर्कफोर्स रेट और एम्प्लॉयमेंट रेट दिया हुआ है। ठीक है, अब ये वर्कफोर्स रेट क्या है वो ये आपके पास है, और एम्प्लॉयमेंट रेट क्या है वो ये आपके पास है। ठीक है, तो इसके थ्रू हम निकालेंगे कैसे, मान लेते हैं जैसे कि टू थाउजेंड सॉरी नाइनटीन नाइन्टी फाइव में आपके पास वर्कफोर्स रेट कितना 80% है और एम्प्लॉयमेंट रेट कितना है मान लेते हैं 30% है। ठीक है, तो इन दैट केस क्या होगा ना, आपके पास देखो मतलब ये आपके पास वैल्यू कितनी 80 दी हुई है और ये आपके पास वैल्यू कितनी 30 दी हुई है। तो अगर मुझे ये वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मतलब क्या वो टोटल पॉपुलेशन जो कि विलिंग थी वर्क करने के लिए, या फिर हम बोल सकते हैं कि वर्क फोर्स पॉपुलेशन अगर आपको निकालनी है तो आप कैसे निकाल सकते हो। अगर ये आपके पास 80% है तो मैं बोल सकता हूँ ना कि 80% ऑफ टोटल पॉपुलेशन। ठीक है, सिमिलरली जो आपके पास एम्प्लॉयड पॉपुलेशन है वो हम आ, वो मैं कैसे निकाल सकता हूँ, ये आपके पास फाइंड आउट अगर करना है, ये आपके पास वैल्यू ऑलरेडी 30 गिवन है, तो बोल सकता हूँ ना कि 30% ऑफ टोटल पॉपुलेशन, तो ये इक्वल टू किसकी हो जाएगी, 80 की हो जाएगी। समझ में आया? तो इसी तरीके से हर एक ईयर में आपको ये इक्वेशन से उस ईयर की टोटल पॉपुलेशन फाइंड आउट करनी होगी और इसी तरीके से आपको सारे जो भी क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो सॉल्व करने हैं। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ये जो आपके पास दो फॉर्मूले हैं ये इंपॉर्टेंट है बिकॉज इसी के थ्रू आप सारी वैल्यूज़ फाइंड आउट करोगे। ये तो सिंपल है, इसमें बस डिफरेंस निकालना है और कुछ ज़्यादा ये मैटर नहीं करता है। ठीक है, और उसके बाद जो यहाँ पर आपको टेबल दी हुई है उसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, percentage फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक है, आई होप ये समझ में आ गया होगा जिस तरीके से हमने इसे सॉल्व करा है। ठीक है, अगर आपको क्वेश्चन पसंद आया हो तो आप Oliveboard में जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है ये टेस्ट सीरीज़ कौन सी है और कौन सा क्वेश्चन नंबर है। ठीक है, तो इसी तरीके की अगर आपके पास कुछ क्वेश्चन हैं किसी भी पेड course का, अगर कोई भी क्वेश्चन है, ठीक है, अगर आपको समझना है कि उसमें आ, हमें करना किस तरीके से क्वेश्चन, ऑब्वियसली मैं पूरे क्वेश्चन को तो सॉल्व करूँगा नहीं बिकॉज पेड है, राइट, मैं उनकी वैल्यूज़ भी यूज़ नहीं करूँगा, बट अगर उसमें कुछ समझाने जैसा होगा कि उसे करना किस तरीके से है, ठीक है, तो मैं उसको आपको यहाँ पर इस तरीके से वीडियोस में बता दिया करूँगा। ठीक है, तो अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं उसे एक्सप्लेन कर दूँगा। ठीक, थैंक यू सो मच.